नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे साथ यूट्यूब चैनल पे। और यहाँ पे हम लोग जो है पोषण माह में जो आयोजित की जाने वाली गतिविधियाँ हैं उनका जो कैलेंडर है, क्या-क्या मतलब कि करना है आपको पोषण माह में, तो वो लेकर के आए हैं। और मेरे ख्याल से पहले ले आना चाहिए था, लेकिन ध्यान नहीं दिया गया, क्योंकि अभी जो आप लोगों को पता होगा अपना दूसरा जो चैनल बनाया गया था, अभी जो नया जिस पे देख रहे हो ऑल इंडिया, तो उसी पर ज़्यादा काम चलता रहा, जिसके चलते टाइम ही नहीं मिल पाया। तो मैंने सोचा अभी भी वक्त है, अभी बहुत टाइम है, अभी आधा महीना पड़ा हुआ है, क्योंकि पूरा महीना जो है वो पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है, पूरा सितंबर माह। तो सोचा कि आप लोगों को बता दूं कौन सी तारीख को क्या करना है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हो, ये देखिए तीन, चार और पाँच ये सारी डेट दी हुई हैं। तो ये और ये द्वितीय सप्ताह जो है ये आपका ख़त्म हो गया है पंद्रह तारीख को, तृतीय सप्ताह चल रहा है, इसमें क्या-क्या करना है तो वो हम लोग देख लेते हैं, और चतुर्थ वाला देखेंगे क्या-क्या आगे करना है। तो सत्रह तारीख को आप देख रहे हैं, जैसा कि सत्रह तारीख नौ यानी कि आज, आज के दिन क्या चल रहा है, ये देखिए पोषण जो है प्रभात फेरी, इसमें क्या होगा, इसमें जो है मुख्यतः समय पोषण, स्तनपान, पूरक आहार, टीकाकरण एवं जो है ग्रोथ मॉनिटरिंग के संदेश दिए जाएंगे। और, और जो स्कूलों में विद्यार्थियों को जो है पानी साबुन से जो है हाथ जो धुलना वो सिखाया जाएगा। और जो पोषण शपथ है और जैसे कि गर्भवती की देखभाल करना एवं टीकाकरण, ये सारे काम जो है तुम्हारे आज के दिन होने थे, यानी सत्रह तारीख को। और अट्ठारह तारीख को जो है वो क्या करना है, तो उसके लिए जो है गर्भवती महिलाओं की देखभाल एवं उनकी समस्याओं का सत्र, तो वो तुम्हारा अट्ठारह तारीख को था, यानी कि आज कल होगा, यानी कि। और उन्नीस का देखते हैं उसके बाद में क्या करना है। उसके बाद उन्नीस तारीख को जो है वो ग्राम स्वास्थ्य पोषण दिवस और आर आई के अनुसार ये सब कुछ तुमको उन्नीस को करना है, बीस को ये दिया, जैसे सारी चीज़ें दी हुई हैं। और इसीलिए मैंने सोचा ये आपको जानकारी दे दी जाए कब क्या होने वाला है, तो आप आराम से सुनिए कब क्या होगा, और उसको अच्छे से उसको जब जान लेंगे आप तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, क्योंकि अभी लोग तो यही नहीं जान रहे थे कि पोषण जो माह माह है वो कब तक मनाया जाएगा, उसकी डेट वगैरह। तो पोषण माह जो सितंबर के रूप में मनाया जा रहा है, पूरा जो सितंबर है आपका, तो बीस तारीख को देखते हैं क्या है, तो उस उसमें जो है सुपोषण दिवस मनाया जाएगा। और सुपोषण दिवस का आयोजन परिवार के मुख्य जो है पुरुष सदस्य की सहभागिता सुनिश्चित करना एवं उनके बच्चों के खान पान एवं पोषण पर परामर्श देना। और इक्कीस तारीख को जो है वो गृह भ्रमण होगा, जैसा कि आशा एनम एवं आंगनवाड़ी द्वारा वो किया जाएगा गृह भ्रमण। तो उसमें भी तीन पॉइंट हैं, जैसे बच्चों का वजन एवं तीव्र जो अति कुपोषित जो होते हैं बच्चों का चिन्हांकन भी आपको करना होगा, और पात्र जो है लाभार्थियों का पंजीकरण एवं अपात्र लाभार्थियों की जो है छटनी, इसको एडिट करते हैं, जी हाँ सही लिखा है चटनी। और मातृ नवजात शिशु एवं बच्चों के पोषण पर माता और, और परिवार जनों की चर्चा। तो ये बहुत छोटा छोटा लिखा हुआ है, मैंने जूम भी किया आप लोगों के लिए, और जैसा पढ़ने में दिक्कत हो रही है लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ पूरा आप लोगों को समझाने की। और बाईस तारीख को क्या करना है, वो है ग्राम स्वास्थ्य पोषण दिवस। तो आ, तो ये सारी चीज़ें और देखते हैं। चतुर्थ सप्ताह जो चलेगा वो चलेगा आपका चौबीस तारीख से उनतीस तारीख तक, उसमें क्या करना होगा तो उसकी डिटेल देख लो।
जो है किशोरियों एवं महिलाओं के लिए पोषण, स्वास्थ्य व स्वच्छता की जानकारी देना, तो ये चौबीस तारीख को आपको करना है। और पच्चीस को जो है वो करना होगा आपको जो है माडली दिवस, शायद यही लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पे दिख नहीं रहा है मेरे को और साफ साफ। और किशोरियों को जो है सही पोषण व्यवहार अप, और अपनाने तथा जो एनीमिया होती है, खून की जो कमी हो जाती है शरीर में, से उसके बचाव हेतु जो है आयरन की गोली वगैरह खाने के लिए दी जाती है, उसके लिए जो सलाह दी जाएगी और आयरन की गोलियों का वितरण भी होगा। स्कूल ना जाने वाली किशोरियों की स्वास्थ्य एवं पोषण पर जो है परिचर्चा आयोजित करना, ये सारा काम जो है पच्चीस को करना है। तो एनीमिया वगैरह जो है और आयरन की गोली वगैरह इस समूह को ये काम जो है पच्चीस को होगा। छब्बीस को क्या करना है, उसमें होगा ग्राम स्वस्थ पोषण दिवस मनाया जाएगा छब्बीस को। और सत्ताईस को जो है वो किशोरियों के लिए शिक्षा के महत्व, विवाह की सही आयु जो है बताना कि किस आयु में जो है शादी करनी चाहिए, क्योंकि बाल विवाह बहुत चलता था, छोटे छोटे एज पे ही शादियाँ कर दी जाती थी, तो उसके बारे में भी सब बताया जाएगा, उसके उस सब उस पर भी दोस्तों चर्चा की जाएगी, जिसमें मुख्यतः जो है समय जो है पोषण, स्तनपान, पूरक आहार, टीकाकरण एवं ग्रोथ मॉनिटरिंग के संदेश प्रसारित किए जाएंगे। स्कूल में जो है विद्यार्थियों को पानी साबुन से हाथ धुलाना, ये मतलब मेन पॉइंट उनका यही है कि बीमारियां से भी छुटकारा पाना है एक तरह से। तो बीमारियां वगैरह हमारे शरीर में कैसे आ जाती हैं, ये जो पानी वगैरह गंदगी से आती हैं और हाथ वगैरह इसीलिए बोलते हैं कि कहीं आप शौच जाओ या कहीं भी जाओ तो उसके बाद हाथ ज़रूर धुलने चाहिए, या कुछ बाहर से होके आओ, कुछ खाने जाओ उससे पहले हाथ धुल लो। तो जितनी सावधानी आप बरतोगे तो उतना आपके लिए अच्छा होगा, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। क्योंकि क्योंकि बीमारियाँ अगर शरीर में आ जाती हैं तो अपना का टाइम तो जाता ही है, साथ में पैसा जाता है और भी बहुत सी चीज़ें आती हैं, आप कमज़ोर भी हो जाते हो शरीर से, और कमज़ोरी एक ऐसी चीज़ है जो आगे नहीं बढ़ने देती है किसी को। और आगे हम लोग देखते हैं जैसे अट्ठाईस तारीख को शिशु एवं बाल पोषण के महत्व पर जानकारी दी जाएगी और गृह भ्रमण, तो आशा एनम एवं आंगनबाड़ी द्वारा आंगनबाड़ी लिखा है यहाँ पे, इन लोगों ने लिखने में गड़बड़ किया हुआ है, तो आंगनबाड़ी जो लिखा है यहाँ पे वो होगा। तो बच्चों का वजन एवं तीव्र जो है अति कुपोषित जो बच्चों का चिन्हांकन, पात्र लाभार्थियों का पंजीकरण एवं पात्र लाभार्थियों की छटनी, मातृ नवजात शिशु एवं बच्चे जो है इनके बारे में बहुत से फ़ोन आते हैं। तो उन्नीस तारीख को क्या है, तो ग्राम स्वस्थ स्वच्छता पोषण दिवस मनाया जाएगा उनतीस को। तो उनतीस अट्ठाईस तक ये पूरा आपका महीना मैंने दे दिया आप लोगों के लिए। और भी न्यूज़ है अभी वो भी मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को। और भी बताएं, जैसे कि हमने बताया आपको कि अभी जो मानदेय बढ़ोतरी की गई थी, सब लोग जानते हैं, मैंने बहुत से वीडियो बनाए, लेकिन लोग अभी भी पूछ रहे हैं कितना बढ़ा कितना बढ़ा, पता नहीं, उनको हम कब तक बताते रहेंगे, मेरी समझ में नहीं आता है। तो वीडियो अगर आप चैनल से जुड़ जाएँ, सब्सक्राइब कर लेना, किसी ना किसी वीडियो में मैं फिर बना दूंगा। और मैंने जैसा कि बताया था कि एक वीडियो शाम को लेकर के आऊँगा, मैं फिर बता दूंगा, तो अभी मैं बता दूंगा इसी वीडियो में, लास्ट में मैं बता दूंगा कि जो है कितना मानदेय किसका बढ़ा है और किस किस राज्यों में भी लागू, क्योंकि कन्फ्यूजन जो है सभी राज्य को लेकर के है कि वो बोलते हैं हमारे यहाँ मिलेगा या नहीं मिलेगा। अभी लोगों को इतनी जागरूकता नहीं है इस बारे में, और इसीलिए बता रहा हूँ। और जैसा कि अभी देखना देखा आपने, अभी मजदूर संघ ने क्या किया है, धरना किया है, कहाँ पे, राजस्थान में किया है। तो अभी ग्रुप में जो है राजस्थान का जो ग्रुप था वहाँ पे एक फ़ोटो वगैरह भेजी गई थी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए, तो वसुंधरा जी को अर्थी उनकी निकाली गई है, पूरा तो बहुत सी चीज़ें हैं, लोगों में बहुत ज़्यादा गुस्सा भरा हुआ है, तो खुश कोई नहीं है सरकार से। और इस और एक न्यूज़ है वो हम लोग देखते हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मोदी ने दिया माँ यशोदा का दर्जा, अभिभूत हुई आशाएँ। अब ये देख लीजिए, ये सब बातें क्या होती है, मैंने सुबह भी एक वीडियो में बताया था, यही पिक्चर थी और एक में देखा होगा ऊपर कुछ और लिखा था, वो बातें से वो भी लुभा रहे थे एक तरह से। अब ये देखिए इसमें भी यही है, यशोदा माँ का दर्जा दे दिया। अरे भाई ये ये सब काम क्या होते हैं, ये सब चूतिया बनाने का एक तरह से काम है, लोगों को गुमराह करते रहते हैं ऐसे खाली फोक फोकट में, क्योंकि वेतन तो उनको देना नहीं है अच्छा खासा, तो फिर बातों से ही आपको जो है सम्मोहत सम्मोहन आपको करेंगे और आपको फंसाएंगे बातों में ही कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो ये सब हम लोगों को निर्भर करता है, हम लोग सोचेंगे हमें क्या ये जो बातें हैं ये सही हैं या गलत हैं, तो उनके बारे में देखेंगे। जैसा कि ये देखिए अब वाराणसी में जो है आंगनबाड़ी आशा वर्करों से मिलते पीएम नरेंद्र मोदी, इनका भी जो जन्मदिन मनाया गया था, तो उसी अड़सठ नंबर का जन्मदिन था, अड़सठ साल के हो गए हैं ये। और इस कुछ पता नहीं है, कुछ सोच नहीं रहे हैं लोगों के बारे में, लेकिन लोग तो यही कह रहे हैं कि खुश कोई नहीं है इनसे, पता नहीं क्यों। और क्योंकि जो एक फ़ैसला होते हैं ना, जो फैसले सही नहीं लेते हैं मेरे ख्याल से। ये जो पंद्रह सौ, सात सौ, आठ सौ बढ़ोतरी की है, ये आज की महंगाई देख के कुछ नहीं होता, क्योंकि पेट्रोल के आप दाम देख ही रहे हो कितने पहुंच गए। दिल्ली में बयासी रुपये में पेट्रोल है, अब बताइए आप, डीजल भी कहीं दूर नहीं है, सत्तर के आसपास डीजल भी होगा आपका। तो स, ये कितना जो है फ़ायदा हो रहा है, क्यों हो रहा है, मैं सही सही बता दूं आप लोगों को। चुनाव आने वाले हैं, पैसा कहाँ से जमा होगा, पैसा सब ऐसे ही जमा होता है, किसी के दाम बढ़ते हैं, कहीं कुछ होता है, यही से पैसा एकत्र करके चुनाव वगैरह में खत्म खत्म खर्च किया जाता है, मेरा मतलब है। तो ये एक जगह का नहीं है, राज्य वाले भी ऐसे करते हैं, राज्यों पर अपना बोझ डालते रहते हैं और फिर वही पैसा जो है बाद में चुनाव वगैरह में लगाया जाता है। तो ये तो आम बातें दुनिया जानती है, और लेकिन आवाज़ कोई नहीं उठा पाता है, क्योंकि लोग अपने जो है अपनी चीज़ों में दबे हुए हैं, उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं होती हैं, अपनी परेशानियों से बाहर नहीं निकल पाते हैं, तो वो आवाज़ क्या उठाएँ। और ये सारी चीज़ें हैं। तो देखिए जो है यशोदा माँ का दर्जा दे दिया, मतलब उनको बता दिया, और वो भी बहुत खुश हो गई सब लोग। और ना किसी ने वहाँ पे मांग रखी कि मुझको इतना नहीं इतना मिलना चाहिए। अब क्यों नहीं रखी, मैंने बहुत से वीडियो में बताया आप लोगों को। तो ये सब चीज़ें हैं। और वीडियो जो है, वीडियो के बाद में मैंने बताया था आप लोगों को कि करना क्या है। जी हाँ, तो जैसा कि आंगनबाड़ी को लेकर के आप लोगों के में जो है बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है। आशा वर्कर की तो बात बताएं तो उनके अंदर तो बहुत ज़्यादा ही कन्फ्यूज़न भरी हुई है। उनको लगता है कि उनका जो है वेतन बढ़ गया है। तो बता दूं आप लोगों का, आशा वर्कर जो है वो किसी भी राज्य में हो, पहली बात तो बहुत से लोग हैं, मैं उनसे अगर पूछता हूं कि रा, आपका राज्य कौन सा है, तो वो राज्य नहीं बता पाते हैं, पता नहीं क्या क्या लिख के भेज देते हैं, अपने कहीं गाँव का नाम दे देते हैं, पूछते राज्य हैं तो गाँव का नाम बता देते हैं। भाई मैं पूरे देश से जुड़ा हुआ हूँ, आप लोग सब पूरे देश से जुड़े हो, तो ऐसे में मैं आपका गांव का नाम तो नहीं जान पाऊँगा, कहाँ है क्या है क्या नहीं है, ज़िला भी नहीं मुझे पता होगा, लेकिन हाँ आप अगर अपने राज्य का नाम बताते हैं तो कुछ ना कुछ जानकारी आपको दी जा सकती है। या आपको ऑल इंडिया ग्रुप में जोड़ दिया जाए मान लीजिए, तो वहाँ पे कोई ना कोई आपके राज्य का होगा तो शायद वो आपकी मदद कर सके, आपकी जानकारी दे सके। तो यही चीज़ें होती हैं। लेकिन और और आपको बता दूं तो आशा वर्कर जो हैं उनको वेतन नहीं मिलता है, यानी कि मानदेय, वेतन तो बहुत दूर की बात, वेतन तो आंगनबाड़ियों को भी नहीं मिलता है, मानदेय मिलता है सिर्फ। तो मानदेय जो है आंगनबाड़ियों का बढ़ा है पंद्रह सौ रुपये। ये केंद्र सरकार का है, लेकिन यही लोग नहीं समझ पाते हैं क्या केंद्र सरकार का है क्या राज्य सरकार का है, तो इसी चीज़ में बहुत कन्फ्यूजन भरी हुई है। तो केंद्र सरकार तीन हज़ार दे रही थी, तो अब वो देंगे पैंतालीस सौ, पंद्रह सौ बढ़ाए हैं। और मिनी का जो है वो बाईस सौ पचास था, अब वो पैंतीस सौ हो गया है, यानी कि बारह सौ पचास जो है वो मिनी आंगनबाड़ी का बढ़ा है। और बात करें हम सहायिकाओं की, जो आंगनबाड़ी सहायिका होती हैं, क्योंकि सहायिका और आशा अलग अलग चीज़ें हैं। आशा जो वर्कर हैं वो एएनएम के अंडर काम करती हैं, जो एएनएम होती हैं उनके अंडर, और जो सहायिकाएँ हैं वो आंगनबाड़ी विभाग में एक तरह से रहती हैं, बाल विकास में। तो ये चीज़ें अलग अलग हैं। तो आशाओं के लिए जो है मानदेय नहीं बढ़ा है, उनके लिए जो उनको प्रोत्साहन राशि दी जाती है, जो केस वगैरह वो लोग उनके होते हैं, और जैसा कि उनको जो काम एक्चुअली दिया जाता है तो उसके लिए उनको जो है प्रोत्साहन राशि एक तरह से दी जाती थी, जो कुछ दी जाती हो जहाँ हर राज्य की अलग अलग है, जैसे कि तो उसको डबल कर दिया गया है बस। और आशाओं के लिए जो मानदेय था साढ़े सात सौ रुपये, नहीं पंद्रह सौ रुपये मिलते थे एक्चुअली केंद्र सरकार की तरफ से। और राज्य का भी अपना कुछ अंश होगा, अगर आपका राज्य कोई और है तो आप अपने राज्य में पता कर सकते हैं लोगों से ग्रुप में जुड़ करके। और तो आप समझिए, तो ये चीज़ें हैं। तो पंद्रह सौ की जगह पे अब उनको मिलेंगे पंद्रह सौ मिलते थे, अब पच्चीस सौ, तो उनका एक हज़ार, तो ये नहीं बारह सौ पचास सॉरी मिलते थे, बारह सौ पचास, बारह सौ पचास जो थे वो बढ़े हैं मिनी के, और सात सौ पचास बढ़े हैं जो है सहायिकाओं के। तो सात सौ पचास पंद्रह सौ के बाद में जो है उनको अब मिलेंगे बाईस सौ पचास, पच्चीस सौ नहीं मिलेंगे, उनको मिलेंगे सहायिकाओं को। पहले मिलते थे केंद्र सरकार की तरफ से, नोट कर लीजिए, पंद्रह सौ रुपये, अब उनको जो मिलेंगे वो मिलेंगे बाईस सौ पचास। कितने? बाईस सौ पचास। और आंगनबाड़ियों के नोट कर लीजिए, केंद्र सरकार की तरफ से मैं बोल रहा हूँ, सभी राज्यों के लिए है, ये भी मैं बार बार बोलता हूँ, फिर भी नहीं लोग समझते हो। तो केंद्र सरकार की तरफ से जो है आंगनबाड़ी, तो उनको केंद्र सरकार तीन हज़ार देती थी, और अब इनका जो नया होगा मानदेय वो होगा आपका चार हज़ार पाँच सौ, यानी पैंतालीस सौ। अब देख लीजिए मिनी आंगनबाड़ी, जो मिनी आंगनबाड़ी हैं, आंगनबाड़ी से नीचे पद होता है उनका, तो उनको जो है मिलेंगे, अभी तक मिलते थे बाईस सौ पचास, ये है केंद्र की तरफ से, ओके। अब जो नया होगा मानदेय वो कितना होगा, वो होगा आपका पैंतीस सौ, सॉरी बन नहीं रहा है, अभी लिख रहे हैं पैंतीस सौ, उंगली से लिख रहे हैं इसीलिए, तो पैंतीस सौ, तो अब इनका बढ़ गया है यानी कि बारह सौ पचास रुपये। तो ये आप चीज़ समझ लीजिए, आप किसी भी राज्य से हो, चाहे राजस्थान हो चाहे यहाँ हो, राजस्थान वगैरह के लोग पूछते हैं जैसे कि मेरे यहाँ पे जो है वो वेतन कब ज़्यादा बढ़ेगा, यानी कि ज़्यादा कम मिलेगा, यहाँ पे जो चार हज़ार पाँच हज़ार बहुत जगह तो हैं दस दस हज़ार हैं, तो उसी को देखते हुए कन्फ्यूजन है कि जो बढ़ा है कितना बढ़ा है क्या बढ़ा है। तो आपको बता दिया जाए कि आपके राज्य में जो है वो आपकी जब राज्य सरकार बढ़ाएगी ना, तब और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा, क्योंकि ये जो केंद्र सरकार थी वो मोदी जी की, तो उन लोगों जब से ये आए हैं तब क्या किया गया था कि आप लोगों को पहले तो आप केंद्र सरकार के अंडर काम करते थे, समाज सेवक थे एक तरह से बोले तो, अब आप लोगों को जो है वो उठा के राज्य सरकार को सौंप दिया सारा कार्यभार, तो अब लोग उनके अंडर में हो गए हो। लेक, अब लेकिन अब प्रथम दायित्व तो राज्य सरकार का बनता है कि आपके वेतन पर ध्यान दें और उचित वेतन दें। पंद्रह हज़ार या अठारह हज़ार तो होना ही चाहिए। तो सरकारें जो है, राज्य सरकार जो है वो गलती कर रही हैं, वो नहीं ध्यान दे रही हैं। बहुत से राज्यों में जो है अच्छे हैं जो वहाँ के मुख्यमंत्री, तो उन्होंने जो है बढ़ाया, ध्यान भी दिया है। जैसे कि दिल्ली वगैरह में केजरीवाल ने बढ़ाए हैं, जिनको लोग जो आज के दुनिया में सोशल मीडिया पे उनका बहुत जो है गलत तरीके से प्रचार किया जाता है, लोग उनकी जो छवि एक तरह से बिगाड़ते रहते हैं। मेरे ख्याल से ऐसा कुछ नहीं है, अच्छे हैं, लोगों के बारे में तो सोचते हैं कम से कम। बाकी तो ये देखिए मोदी जी आए, कितने जुमले फेंके गए, बहुत जुमले फेंके गए, इतने लोगों को रोज़गार मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा, ऐसे सब जगह है। यूपी में भी ऐसे ही चल रहा है, धांधली ऐसी होती है कुछ कहने को नहीं। आए दिन पेपर में निकलता रहता। अभी युवा कल्याण अधिकारी का पेपर हुआ, अभी कल पेपर में निकला था या आज ही आज ही निकला था, तो वो भी आउट हो गया। तो इतनी ज़्यादा धांधली हो रही है, कहाँ सब सरकार ध्यान दे रहे हैं। और बच्चों को बोल रहे हैं कि बच्चे जो है वो नौकरियों के लायक नहीं है यहाँ पे, तो ऐसी ये गलत बातें हैं। अभी अड़सठ हज़ार में पकड़े गए हैं तब पुलाव खुला है उन लोगों का, तब वहाँ पे बच्चे बहुत होशियार हैं और उन लोगों को फेल कर दिया गया, वो पास हैं फिर भी फेल कर दिया गया। जब कापियाँ निकलाई गई तो सारी हकीकत जो है सामने आई है। तो ये चीज़ें इनको ध्यान रखिए आप लोग। और आप लोग जो है, आप लोगों को इसीलिए मैंने वीडियो के माध्यम से इसमें बता भी दिया। तो आप लोग जो व्हाट्सएप पे जो मुझको पर्सनल जो है वो मत करिए, मैसेज मत किया करें कि सर मेरी जो है समस्या हल कर दीजिए, मुझको बता दो। कुछ लोग तो इतना जो है वो करते हैं, एक तरह से इमोशनल कर देते हैं कि सर मेरी जो समस्या है उसको एक बार ज़रूर बता दो। अरे भाई, आपकी जैसे समस्याएं सभी की हैं और लाखों लोग हैं। अब बार बार जब मैसेज हज़ारों लोग करेंगे कि भाई हमारी समस्या बता दो, आप नहीं सुन रहे हो, तो ऐसे कैसे हो पाएगा भाई। मैं इसीलिए ग्रुप में आप लोगों को जोड़ देता हूँ, आप चैनल पे जुड़े रहिए, कोई ना कोई वीडियो में तो आपकी जो समस्या है उसका समाधान होगा ही। और ग्रुप में अगर जुड़ जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, अपने ग्रुप में जुड़ जाओ। और व्हाट्सएप इस वाला जो मैंने व्हाट्सएप अपना नंबर दिया था एक वीडियो पे मैंने, तो आपको बता दिया जाए वो वीडियो मैंने डिलीट कर दिया। मैं इतना ज़्यादा परेशान हो गया, ना सो पा रहा था, ना कुछ खाना खा पा रहा था, इतने ज़्यादा फ़ोन आ रहे थे, उसमें पता ही नहीं चलता था मेरे लोग जो हैं डिपार्टमेंट के या फिर घर के बोलें तो फैमिली वगैरह के, तो पता ही नहीं चलता था किसका क्या नंबर है। अगर कोई नया नंबर से घर का ही फ़ोन कर दे तो हम उठाते ही नहीं थे। तो ये सारी गलत चीज़ें हैं, लोग अभी भी जो है ज़्यादा परेशान करते हैं, लेकिन अब उतने फ़ोन नहीं आते हैं, आते हैं दिन में लेकिन उतने ज़्यादा नहीं आते हैं। तो आप लोग जो वीडियो देख रहे हो कम से कम आप लोग ही इतनी समझ रखो अपने अंदर कि जो है बार बार मुझे मैसेज वगैरह ना करो, अपने ग्रुप में चर्चा करो, वहाँ पे बहुत लोग होंगे, एडमिन लोग हैं जो बनाए गए हैं या अन्य लोग हैं, जानकार लोग हैं, वो आपकी पूरी मदद करेंगे। क्योंकि दुनिया जो है बहुत बड़ी है, यहाँ पे मदद करने वाले लोग कम नहीं हैं, बहुत लोग हैं, तो मदद लोग बहुत करेंगे आपकी।
और एक चीज़ आप लोगों को बता दीजिए, जैसा कि लोग कहते हैं कि सर मुझे आगे क्या करना चाहिए, मैं ये कहता हूँ आप जो भी काम कर रहे हो इस समय तो उसको जो है एक निरंतरता से करते रहिए, बराबर जो है काम आप करते जाइए, रुकिए मत। कोई भी काम कर रहे हो तो सफलता असफलता जो है दोनों हाथ लगती हैं और गलतियां तो होती रहती हैं जीवन में। अगर गलतियां नहीं होंगी तो हम सीखेंगे फिर क्या। तो गलतियां करना जो है वो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इतनी गलतियां मत करो कि जो है दुनिया आपको मूर्ख भी समझने लगे, क्योंकि जब छोटा इंसान जो है गलती करता है तो उसको मूर्ख ही बोलते हैं कि ये देखिए मूर्ख है। अगर बड़ा इंसान वही गलती कर देता है तो क्या बोलते हैं कि अरे वो वो सीख रहा है, उससे हम सीख लेंगे और उससे कुछ अनुभव ही मिलेगा, तो उसको अनुभव में एक तरह से डाल दिया जाता है। अगर गरीब आदमी वही अगर उससे गलती हो जाए तो उसको मूर्खता कहते हैं। तो ये चीज़ें अपने अंदर सोचिए, तो आपको कम से कम गलती करिए, लेकिन हाँ गलती भी होती है तब भी ठीक है, लेकिन जो गलती हो चुकी है वो गलती अब दोबारा नहीं होनी चाहिए। तो मेरा कहने का यही मतलब है कि काम जो भी करिए उसमें मन लगा के करिए, धीरे धीरे काम को करिए, इतनी जल्दी में मत करिए, क्योंकि सक्सेस होने के लिए यही बहुत ज़रूरी है कि आप एक जो अपना लक्ष्य है उसको देखते हुए धीरे धीरे आगे बढ़ते रहें और आपको सफलता ज़रूर मिल जाएगी। तो दुनिया बहुत बड़ी है, अच्छे लोग भी बहुत पड़े हुए हैं जिन दुनिया में जो मदद करने वाले हैं, तो आप लोग सोचिए। और और धन्यवाद दोस्तों और वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, मैं यही कहता हूँ लोगों से, और वीडियो को शेयर भी कर दिया करें फेसबुक वगैरह पे। और सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लें, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा होगा, आप उस पर क्लिक कर सकते हैं और चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। कोई भी जानकारी होगी हम आप लोगों को ज़रूर बताएंगे।